कि अब बात कर दी है पहला लुक टॉपिक है हमारा यूकन और बिल्कुल इंदम आराम आराम से बात करेंगा हलके हलके में बात भी करेंगे की दूल के बारे में कुछ आइडिया दो होगा आपको जो है क है हान। एक यूनित है ओके और यह यूनिट किसकी है अमाउंट आप सबस्टेंस की अमाउंट को नपने के लिए हम बोल का यूज करते हैं किसी सबस्टेंस के माउंट को नापने के लिए कोई और भी यूनिट है कोई आइडिया कि इनियूनिट और अमांट ऑफ सब्स्टंस अब सब्स्टंस के अमांट को कैसे नापने हैं आप बोलिए गां के जी में ग्राम में एक नहीं ठीक है तो आल्रेडी भी है वन यूनिट कीलो ग्राम या फिर ग्राम या फिर टन मिट्रिक टन फिंटल यह जो भी यूनिट्स हैं यह भी सब्सटंस के अमांट को नापने के लिए ही फिर भी हमेंसे म under use को ना पने के लिए एक और यूनिट की ज़ूरत पड़ी and that is known as mole concept okay that is known as mole concept okay तो चलिए थोड़ा सा mole concept की बात करते हैं क्यों जुरुत पड़ी एक किलो ग्राम या ग्राम को से मतार एंट को कितना मांट को माःस को basically रिपजेट अपने पढ़ा होगा तो आझाल एक को हमारे पास कोई मोमबर के लिए यूनिट करते हैं जीज हमें पता गड़ना है कि कोई सब्स्टेंस है फार एक्जामपल देस पैन इस पैन में यह सपोच कीजिए कार्बन से बना हुआ है ओके अगर कार्बन से मिलके बना हुआ है तो यह पैन में कितने कार्बन हैं इसको नापने के लिए भी एक युनिट की व्यूद दो गी है कि नहीं है ओर दैसे नंबर को नापने के लिए जो युनिट जाइए होता है ढ़ा के नंबर को नापने की तुक झॉनट नंबर्स तू matar कॉननन तो got थो नंबर आफ आटम्स कहले लिए फिलाल यूनिट गई है फिलाल यूनिट गई है नमबर आफ यूनिट इन असबस्टेंस ठीक है हम मोल का यूज करते हैं ओके किसी भी सबस्टेंस में यूनिट्स को नापने के लिए क्या क्या नमबर आपने के लिए कुई और यूनिट है क्या हमारे पास नbra कुण आपने के क favor and unit कि अब यूनिट कि आपने के लिए कोई और यूनिट वेलकुल वेरे गुड डजन डजन है ना एनिटिंग विच इस ट्वेल्व इस नोन आज डजन है ना तो हमारे पास नंबर को नापने के लिए एक यूनिट है विच इस डजन जो कि हम simply life में करते हैं एक लिन जाते है तो हम कहते हैं एक गरजन अंडे देतरा है ठीके अपने थे ओus का यूज करते हैं पेज नंबर आफ पेज़ कुन आपने के लिए रिम का यूज करते हैं अभी अभी नम यह सर्थ हाँ बटा कैसे हैं आपने जॉइन किया मुझे पता ही नहीं चला कॉंसेटि किया था आपने मम है मौल कॉंसेट कर रहा है पहला टॉपिक आज मैं स्टाट कर रहा था है यह फालका कॉंसप्ट के बारे में कुछ आइडिया कुछ भी बेसिक आइडिया कुछ और वहां से धीरे धीरे हम करेंगे हम सारी चीज़ों की बात करेंगे लेकिन एक पहला टॉपिक पहला दिन है हम और अल्रेडी हम उस टॉपिक की अब भल जो तो सुना होगा सायद मुझे ऐसा लग रहा है नहीं सुना तो सुना तो तो इस को थोड़ा सा मैं रिवाइस करता हूं ओक्षिस करता हूं और और भी बड़े की बाथ करेंगे तो आपने अभी ज्वाइन किया है तो मैं बता तो मेरा नाम शांतनु सोनी है और मैं आपको पढाउंगा ओके एमाँन्य को नापने के लिए किया जाता है सब्सटेंस का कितना एम अमांट है ठीक है और ओल्री सब्सटेंस ओफ एमांट को नापने के लिए एक यूनिट है हमारे पास और तो इक और भी यूनिट बनाई गई है जिसका नाम है मोल एक और यूनिट है जिसको हम mole कहते हैं जिसको हम mole कहते हैं और actually ये जो kilogram या gram है ये क्या बताता है kilogram या फिर gram ये mass को बताता है आपने अगर physics में बढ़ा होगा तो कितना mass है उसके अंदर थीगर उसके बारे में kilogram और gram बताता है प्रिंटल या फिर kilogram या gram नंबर के बारे में नहीं बताता है तो नंबर के बताने के लिए एक दूसरी यूनिट है जिसका नाम है मोल उसी की बात हमें करते हैं मोल का यूज हम जनरली डेली लाइफ में नहीं करते हैं मोल का यूज केमिस्ट्री में करते हैं क्यों करते हैं उस के वarentूल जस्टिम ऐसे से को कांट्ट करने की एक यूनित अंडे लेने जाते है नाम सुना है भी मजधार कहानी किसी ने सुना बेकरज़ सबस्कार कि इसको बेकर बहुत बहुत पुराने समय में एक राजा थे कोई भी सबोज कीजिए कुछ कहीं के भी थे लेकिन कोई राजा थे उनके राज में ब्रेड्स बिकता था जो भी ब्रेड बनाने वाले होते थे बेकरी वाले वह ब्रेड्स बना के दे अब कोई बेकरी वाला छोटा सा ब्रेड बना रह तो यह बड़ी समस्या थी की बात थी कि कोई छोटा दे रहा है कोई बड़ा दे रहा है तो इसके लिए उस समय वहां की राजा ने यह फिक्स कर दिया कि बहिए अगर कोई एक दर्जन ब्रेड लेता है तो उसका वेट कम से कम सटन वेट यानि की फार एक्जामपल 200 ग्राम हो होगा किसी के किसी के इसका एक दर्जन बेक ब्रेड का जो वेट होगा अगर 200 ग्राम से कम होगा तो फाइन लग जाएगा उसके उपर तो वहां के लोगों ने क्या किया अब उस समय पता नहीं जो भी था साइद इतना वेट इतना यह न रहा हो तो उस समय के लोगों ने उस फाइन से बचने के लिए क्या किया तेरा तेरा ब्रेड एक एक एक्स्ट्रा ब्रेड देने लगे उनका वेट कम नहों कर देखे साथ सबके पास तराजुना हो ऐसा में वी ऐसा रीजन हो लेकिन वो बचने के लिए पाइन से बचने के लिए सब सारे बेकरी वालों ने एक दरजन में 13 तो कि उनको फाइन से बचना था राजा के पाइन से बचना था और इसलिए यहां से एक दूसरा नाम आया बेकर्स डजन बड़ाई इंट्रेस्टिंग सा नाम है कहा नहीं छोटी सब्सक्राइब इसमें 13 होते हैं इनिस्तिंग विचेस 13 इस लोना यह बेकर्स डजन ओके यह तो थोड़ी से इंगलिस की बात आगे बढ़ते हम तो एमंट को नापने के लिए नंबर को नापने के लिए हमारे पास एक यूनिट है ड़से इसी तरह से अमंड को नापने के लिए एक और यूनिट है विच इस नमबर को नापने के लिए डजन यूनिट है वैसे ही नमबर को नापने के लिए एक और यूनिट है विच इस नोन आज मोल जिसकी वैल्यू होती है इसको एक मोल में इतने कुछ भी इतना हो अगर तो दाट इस नोन आज वन मोल जैसे एक डजन में एनिटिंग विच इस त्वेल्व इस नमबर आपके पास याद होना चाहिए इस नमबर को किस ने दिया था एवगैद्रो ने एवगैद्रो एक साइंटिस्ट थे इसके नमबर के बारे में कहानी तोनी से समझाओंगा आपको आगे चलके लेकिन फिलाल जानी एवगैद्रो ने दिया था इस लिए इस नमबर को हम एवगैद्रो नमबर या फिर एवगैद्रो रोज कॉंस्टेंट भी कहते हैं और सौट फॉर में इसको एन फॉर नमबर एवगैद्रो एन एसे डिनोट करते हैं इस एट क्लियर की कहें यहां तक बहुती सिंपल सिंपल बाते बाते कर रहा हूं सो मोल इस जस्ट लाइक ड़जन बस इतना समझेगा कई बार आप डड़ जाते हैं मोल से क्या है भाई मोल मोल कुछ नहीं है जैसे होता है वैसे बूल होता बसडीफ्रेंवेंश इतना है कि मोल एक बहुत चोटा यूनिट है इसी भी नमबर को नापने का एक चोटा यूनिक सिर्फ comprendra को भी स्वींट चोइवन कोई वी यूनिट अगर ट्वैल वह तो उसको मदॉजन कहेंगे वैसे ही कोई भी अगर इतनी तो उसको हम क्या कहेंगे वन मोल कहेंगे इस एट क्लियर को पासमझ में आई है एक मोल में 6.022 इन्टु टेन रेस्ट इपार 23 अफकोर्स इस वेरी बिग नमबर अफकोर्स इस वेरी बिग नमबर बहुत ही बड़ा नमबर अगर लिखने पर आ जाए हम तो जरा लिखने की कोसिस भी कर लें जरा तो ही देख ले 6022 और कितने जीरो लगाने पढ़ेंगे म कि अनुस्री 6022 के आगे कितने जीरो लगाने पढ़ेंगे कि बीस तीन तो यहां चले गए ना तीन टेंटेट पाउड थी जो है इस तो बीस जिरो लगाने पढ़ेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौँ दस यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह ठारह उन्निस वीज इस बहुत्ज बढ़ा नंबर है है ओई है की नहीं तो खुद बढ़ा नंबर अ इस नंबर का करेंगे क्या बहृrun नंबर का इटने बड़े नंबर का तो चलिए जराद राद देख नहिसलेиться पर अब्येऻी ग्रों अर इस नंबर का कर सकते हैं कि अंडे वाले से जाके बोलिए यह हमको एक मोल आंडे दे तो कि यह पहले तो पुझेगा वह यह मोल क्या होता है कौन सी यूनिट आ गई कितने होते हैं तो के आप बदाएंगे उसको विया कल केमेश्ट्री वाले शट्में बताया था सिक्स पॉइंट जीरो टूटू इन्टू टेन लेश्टू दिपार टूंटी थी होते हैं पड़ा लिगा होगा तो कहा है यह मेरे पास इतने अंडे तो नहीं है है न है कि नहीं यह साथ बहुत बड़ा नंबर है इंडिया की एकॉनमी भी इतनी बड़ी नंबर की नहीं होग कोसिस कीजिएगा घर पे इसको युनिट टेन हंड्रेड करके करने की तो साथ यह ट्रिलियन से भी बड़ा है इंडिया की एकॉनमी साथ पूरे देश की पूरे सारे वर्ड की एकॉनमी को मिला दिया जाए तो इतना पैसा में हमारे इतने रुपया नहीं होंगे होंगे क्य या इतने डॉलर्स की बात कर लें तो कहने का मतलब मैं बस इतना बताना चाहता हूं और इस नंबर का यूज हम डेली लाइफ में नहीं कर सकते हैं तो करते कहां है इतने बड़े नंबर का यूज हम डेली लाइफ में नहीं कर सकते हैं तो करते कहां है इतने बड़े नंबर का यूज हम केमेस्ट्री में करते हैं ओके आटम्स और मॉलेक्यूल्स को गिनने के लिए तो काउंट तु काउंट आटम और मॉलेक्यूल करने के लिए वी यूज मोल है ना फिक है यहां तक कोई कन्सिजन बदाइएगा ज़्राभ कि बताइएगा यहां तक कोई कन्सिजन है किसी को कुछ पूछना है आप मोल के बारे में अच्छा यही नंबर क्यों इसके बारे में भी कहानी है आएंगे फिलाल मान लेते हैं कि यह नंबर है जैसे डजन में आप कभी सोचा है आपने बारह ही क्यों भई दस क्यों नहीं है तो हरे एक न्वर की कुछ फिस्थी होती है हला कि इस बार पर के पीछे को फिस्ट्रे नहीं है साइन्स नमबर कि मैं यही नंबर क्यों आँ गेने डिस्ट इसा नाहीं इस सइन्टिफिक नंबर और इसका यूज साइन्टिफिक कैल्कुलेशन से आया है क्या है कैल्कुलेशन हम समझेंगे थोड़ी देर में हम समझेंगे देरे-देरे चीजों को सांच जानेंगे फिलाग यह एक नंबर है जो की डजन के जैसा ही है अब्यसलि इस नंबर का यूज हम देली लाइफ में नहीं कर सकते हैं अम्मानी अपने बेटे को पैसे देने के लिए इस नंबर का यूज नहीं कर सकता चलो भाई आज अम्मानी बड़े खुस होगा है चलो आज बेटा तुम एक मोल रुपए लेलो मुझसे यह नहीं बोल सकते हैं इवन बिल गेट्स भी नहीं बोल सकते हैं इतने रुपए बड़ी मुश्किल सी बात है तो अम्बानी भी सायद इतने एक मोल से इस मोल मोल का यूज नहीं करता होगा रुपए गिनने के ठीक है तो इस नमबर का यूज हम किमिस्टरी में करते हैं आटम या मॉलेक्ट्रीं को गिनने के लिए बात समझ में आ रही है की नहीं आ रही है बताईए का जड़ा रहाना कुछ बोलते रही है तो बताइए यहां तक कुछ भी पूछना है आप लोगों को यहां तक इस नंबर के बारे में कुछ पूछना है किसी को अगलेश तो यह तो रही इस मोल की कहानी यह नंबर की कहानी यही नंबर क्यों उसकी भी बात करेंगे हम आगे लेकिन इस नंबर का यूज करते कैसे हैं थोड़ा सब वह समझते हैं इसके लिए बड़ी एक मज़दार को यह है मज़दार यह है साइंस है कह लिए इस्टोरी है कि आपने अपने आटम के अटॉमिक नंबर और अटॉमिक वेट के बारे में सुना होगा अटम के बारे में कुछ तू जानते हों क चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले थोड़ा समय आटम और मॉलेक्यूल के बारे में आपको बताते हैं आटम और मॉलेक्यूल क्या होता है जरा बताइएगा कि मतलब वह पूरा सबस्तेंस बना हुआ है और कुछ इसमें कुछ योड़ना चाहते हैं सबसे स्मॉलेस्ट योनिट को डू ढू अग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली रह सकता एक्ष एक अटम अकेला नहीं रह सकता बहुत ही ज्यादा रियेक्टिव होता है आटम है वासां में तो आप इसको डिफाइन कर सकते हैं आटम को स्मॉलेस्ट यूनिट smallest unit of a substance smallest unit of substance which do not exist independently यह हमेशा किसी के साथ रहना प्रेफर करता है अकेलिए रहना प्रेफर नहीं करता है which do not exist independently okay I was on it always exist it always exist with same element मुझे और विद अदर एलिमेंट आना पर एक्जाम्पल कार्बन अकेला कभी एकजिस्ट कर सकता है क्या नहीं है कार्बन अकेला एक कार्बन का एकप्र एकप्रहथ कर सकता है बहुत सारे carbon के atoms exist कर सकते हैं को सारे aggregate of carbon hydrotation हो सकता है एक carbon atom कभी भी अकिला exist नहीं कर सकता है रीजन इस वेरी मच अंस्टेबल में ilum vistoook. Carbon लिभे Regular नाइट्रोजन नित रॉजन किस inform में टाक्रिजिक करता है सिएन के फकार्म में बहुत सारे कार्बन के एक साथ बना लेते हैं और जब बहुत सारे कम कार्बन के एक साथ बना लेते हैं तो उनको क्या कहते हैं हम क्या होते हैं वह या तो ग्रिफाइड होगा यह होता है तारबंस भी तो बनावता है न कि तायमंड बिल्कुल बिल्कुल विल्कुल व्रच हो सकता है रियमंड हो सकता है या फिर और पताःएगा कुछ और कुछ नाम सुनाए गभी अई येस सर अ क्या है बिल्कुल बकी बाल वी कहते हैं इसको पताएंगे आगे चलके discuss करेंगे फुले इंच और आजकल तो नैनोट्यूब भी आगये है के नैनोट्यूब की बात होती है कार्बन नै्ट्यूब की के स्टेबलाई 자 संतला और नाइट्रोजन मनाता है इसका हम नाइट्रोजन एंट्फ को क्या कहतwash क्यों ज sind नहीं कर सकता अक्यूजन अकला एक कारबन और दो ऑक्सिजिन यह मिलकि क्या बना ले थियर रहे बहुत आई ऐसे ही बहुत सारे कार्बन एक कार्बन चार हाइडरोजन के साथ कंबाइन करता है तो क्या मनाएगा दोड़ी हम प्रसे मॉलेकूल्स की बात करने से पहले मैं एक काम करता हूँ अथा मीटिंग को स्टॉप करता हूँ दो मिनट के लिए फिर से आप लोग जोहिल कीज़ कि मीटिंग को मैं थोड़ा सा दो मिनट के लिए स्टाप करता हूं फिर से ज्वाइन कीजिएगा एक्चली ठीक है ना ओके हाँ